Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूँ एक शानदार स्टॉक के बारे में जो कि इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाने वाली एक शानदार कंपनी है। लगातार निवेशकों को अच्छा पैसा बना के दिया है इस स्टॉक ने। लॉन्ग टर्म में बेहतरीन आपको पैसा बना के भी देगा और कोरोना ऐसी इतनी बड़ी महामारी का इसमें ज़रा भी इफेक्ट देखने को नहीं मिला है। और जब अभी चाइना और इंडिया का जो प्रॉब्लम चल रहा है, इस वजह से इस स्टॉक को फ़ायदा और ज़्यादा मिलने वाला है। बीते एक साल में इसने पैसा आपका ढाई गुना कर दिया है, तो लॉन्ग टर्म के लिए ये प्योर मल्टी बैगर स्टॉक साबित होने वाला है DIXON TECHNOLOGIES. आप इसे अपने पोर्टफोलियो में अभी से ऐड कीजिए, लॉन्ग टर्म में आपको बड़ा पैसा बना के देगा। शानदार इसके अंदर आज तेज़ी देखने को भी मिली है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ DIXON TECHNOLOGIES के शेयर की। शानदार स्टॉक है जो कि इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाने वाली शानदार कंपनी, जैसा कि आपको पता है टीवी, एलईडी, मोबाइल सब कुछ बनाती है शानदार कंपनी। जब से ये मार्केट में लिस्ट हुई है शानदार रिटर्न कमा के दे रही है निवेशकों को। अच्छा खासा पैसा इसने बना के दिया है अपने निवेशकों को। एक साल के अंदर पैसा ढाई गुने से भी ज़्यादा कर दिया है। तो लॉन्ग टर्म के लिए बेहतरीन पिक हो सकती है आपके पोर्टफोलियो में। इस दिग्गज स्टॉक को ऐड कीजिए, आप स्मॉल स्मॉल क्वांटिटीज़ ऐड कीजिए एसआईपी मोड पे, ये आपको अच्छा खासा रिटर्न कमा के देगी। स्टॉक बीएसई और एनएसई दोनों में ही लिस्टेड है। शानदार तेज़ी आज देखने को मिली इसमें। एनएसई में तीन दशमलव चार सात परसेंट तेज, करीब करीब दो सौ सात रुपये की तेज़ी देखने को मिली है इसमें। और एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस वो पाँच हज़ार सात सौ अट्ठावन रुपये का है। प्रीवियस क्लोज इसका पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यावन, आज छप्पन सौ पे ओपन हुआ था। शानदार गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। दिन का जो हाई है वो अट्ठावन सौ रुपये, वहीं दिन का जो लो है पाँच हज़ार पाँच सौ के आसपास देखने को मिला। तो स्टॉक एक प्योर मल्टी बैगर स्टॉक है, आपको पता ही, शानदार इसकी रैली चालू है मार्केट में। कोरोना ऐसी महामारी का इसमें ज़रा भी इफेक्ट देखने को नहीं मिला। और अब चाइना के ऊपर जो इतने सारे बैन लग रहे हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है इस कंपनी को। तो आप ऐड कीजिए, आपको बड़ा पैसा बना के दे सकती है। तो आइए देखते हैं इसकी रिटर्न की प्रोफाइल। बीते समय में इसने अपने निवेशकों को किस प्रकार से पैसा बना के दिया। तो आज ये बीएसई करीब तीन दशमलव जीरो पाँच परसेंट तेज़ दिखाई दे रहा है। बीते एक वीक में three point zero four percent की शानदार इसमें गिरावट देखने को मिली। वहीं एक महीने में सत्रह दशमलव छः परसेंट के शानदार पॉजिटिव रिटर्न इसने दिए। 2020 में लगभग लगभग इक्यावन परसेंट के अच्छे रिटर्न कमा के दिए। वहीं एक साल के अंदर इसने एक सौ तिरपन दशमलव दो छः परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न कमा के दिए, मतलब आपका पैसा ढाई गुने से भी ज़्यादा कर दिया एक साल के अंदर। और ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हो सकता है आपके पोर्टफोलियो के लिए। तीन साल और दस साल का डाटा अवेलेबल नहीं, क्योंकि आप जानते हैं स्टॉक की जो लिस्टिंग है वो उतनी पुरानी नहीं है। तो ऐड कीजिए यदि आपको गिरावट में मिले। ये एक शानदार स्टॉक है, लॉन्ग टर्म के लिए ऐड करिए जब भी आपको मौका मिले, बेहतरीन आपको रिटर्न कमा के देगा। तो आज तीस जून के दिन जो एनएसई पे क्लोजिंग देखने को मिली वो पाँच हज़ार पाँच सौ अट्ठावन रुपये के आसपास देखने को मिली। वॉल्यूम जो ट्रेड हुए इक्यावन हज़ार तीन सौ इकतीस शेयर।
स्टॉक की फेस वैल्यू दस रुपये की है, बावन वीक लो पंद्रह सौ साठ है, वहीं बावन वीक हाई इसका छः हज़ार अस्सी रुपये का है। बहुत जल्दी अपना बावन वीक हाई तोड़ने वाला है, तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए। लॉन्ग टर्म के लिए प्योर मल्टी बैगर शेयर हो सकता है। बीते एक साल में एक सौ तिरपन परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिए हैं। मिसलिनियस दिखा रहा है इंडस्ट्री, क्योंकि आपको पता कई चीज़ें बनाता है, तो इसलिए इसका मिसलिनियस दिखा रहा है यहाँ पर। मार्केट कैपिटल छः हज़ार पाँच सौ सत्तर करोड़ का एक मिड कैप का स्टॉक है। तो ये स्टॉक एक प्योर मल्टी बैगर स्टॉक आपको साबित होगा लॉन्ग टर्म में और बहुत तेज़ी से आपको रिटर्न कमा के दे सकता है। ये एक ऐसा स्टॉक है आपको आराम से, बहुत आराम से पचास से साठ परसेंट का रिटर्न कमा के देगा ईयरली, जो कि एक बहुत बड़ा रिटर्न माना जाता है। तो आप इसे ऐड कीजिए, अच्छा खासा आपको पैसा बना के दे सकता है। तो आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। प्रमोटर के पास 36.17 परसेंट की होल्डिंग है, F I I ten point seven six percent available है, म्यूचुअल फंड की 22.19 परसेंट की होल्डिंग है, वहीं नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 30.12 परसेंट का इन्वेस्टमेंट रखते हैं, वहीं अदर डीआईआई के पास पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट की होल्डिंग है। तो स्टॉक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लंबे समय के लिए बेहतरीन स्टॉक साबित हो गई है। मेजोरिटी जो शेयर होल्डर हैं वो प्रमोटर हैं, प्लस प्रमोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की कोई समस्या नहीं है। म्यूचुअल फंड की 16 स्कीमों ने करीब करीब बाईस दशमलव एक नौ परसेंट की होल्डिंग ले रखी है। एफ आई आई की 60 स्कीमों ने दस दशमलव सात छः परसेंट की होल्डिंग ले रखी है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग वो है सुनील वचानी जी के पास चौंतीस दशमलव सात छः परसेंट की होल्डिंग है। और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो हैं वो कमला वंचानी जी के पास eight point five four percent की होल्डिंग है। वहीं इंडिविजुअल इन्वेस्टर हम आप जैसे eight point two two percent का स्टेक रखते हैं। तो दिग्गज स्टॉक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए एक प्योर मल्टी बैगर स्टॉक है। ऐड कीजिए यदि आपको किसी भी गिरावट में मिले, बेहतरीन स्टॉक हो सकता है आपके पोर्टफोलियो के लिए। अभी हाल में इसने जो डिविडेंड अनाउंस किया था, चार रुपये का डिविडेंड अनाउंस किया था। मेरा शॉर्ट टर्म का इसमें टारगेट, शॉर्ट टर्म से मेरा मतलब एक चार से पाँच महीने का जो मेरा टारगेट है, आराम से ही अपना ऑल टाइम हाई तोड़ेगा। छः हज़ार दो सौ रुपये का मेरा टारगेट है इसका शॉर्ट टर्म का। वही मेरा लॉन्ग टर्म का टारगेट पचहत्तर सौ रुपये का है एक से डेढ़ साल के अंदर। तो आप ऐड कीजिए, किसी भी गिरावट में मिले, दिग्गज स्टॉक है, बड़ा रिटर्न आपको कमा के दे सकता है।